नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। जैसे कि ये वाले वीडियो में हम देख रहे हैं उस तरह से जो पर्सन है उसको काफी ज्यादा दर्द हो रहा है, स्पेशली जो खड़े होते हैं वो बैठने के बाद तो कुल्हे से लेकर पैर के पिछले हिस्से तक तेज दर्द होता है। स्पेशली जो पीछे का भाग होता है और जो हमारे लेग्स का भाग होता है वहां पे उन्हें काफी ज्यादा जो है वो दर्द महसूस होता है। फिर ये दूसरे वीडियो में हम देखें तो जो पर्सन है उसको चलने में काफी दिक्कत आ रही है, क्योंकि ये जो दर्द है वो कमर के पिछले हिस्से से लेकर पैरों तक पहुंचता है और चलने में किसी का सहारा लेना पड़ता है। फिर ये एक और वीडियो में हम देखें तो जो पर्सन है उसको पीठ में तो दर्द हो रहा है, पर साथों साथ जो पैरों का जो भाग है वहां पे सुन्नपन महसूस होता है, मतलब कि नमनेस जैसा उन्हें फील होता है। फिर यहाँ पे जो हम देखें तो कमजोरी जैसा फील करते हैं, स्पेशली बैक में तो पेन हो रहा है, पर उसे पेन लंबे समय तक रहने के कारण जो पर्सन है वो रूटीन में अपना काम सही से नहीं कर पाता। मान लो कि आपको बैठे बैठे कुछ काम करना है तो वो काम को करने में काफी ज्यादा जो है वो दिक्कतें आती है। फिर क्या होता है कि अगर आपको झुकना पड़ता है कोई काम करने के लिए, कि कोई चीज़ को आपको उठानी है या फिर कोई रूटीन ऐसी एक्टिविटी करनी पड़ती है कि जिसमें आपको नीचे से कोई सामान उठाना है और किसी जगह पे उसे रखना है, या फिर कोई भी रूटीन एक्टिविटी करनी है कि जिसमें आपको कोई इसी तरह से झुकना पड़ता है, तो उस वक्त क्या होता है, बहुत ज़्यादा जो है वो तेज दर्द होने लगता है। और ये जो दर्द है वो नसों का दर्द भी कहलाता है कि जो हमारी न्यूरॉन्स होती है वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो दर्द होता है। फिर रात को ये दर्द जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। पैर की जो उंगलियां होती है वहाँ पे ऐसा आपको महसूस होता है कि वहाँ पे पीन या फिर सुई चुभने जैसा एहसास होता है कि कोई हाथ में भी कई बार ऐसा होता है या फिर पैरों में भी ऐसा होता है कि कोई चींटी काट रही है, नमनेस जैसा फील होता है। फिर बैठने पर पैर के दर्द का जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ना होता है, मतलब कि जब आप खड़े होते हैं, रूटीन एक्टिविटी कर रहे हैं, तब वो दर्द मान लो कि वो कम हो जाता है, फिर वापस आप बैठने लगते हैं या फिर बैठने के बाद आप जब आप खड़े होते हैं तब ये दर्द काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। और इससे क्या होता है कि चलने फिरने में काफ़ी ज़्यादा जो है वो दिक्कतें आती है। तो यहाँ पे जो हमने समझा तो ये जो सभी सिम्टम्स और ये जो प्रॉब्लम है वो इंडिकेट करते हैं कि साइटिका का प्रॉब्लम जो है वो यहाँ पे हो सकता है। तो डिटेल में समझते हैं ये बीमारी के बारे में और जानते हैं कि उसका उपचार कैसे कर सकते हैं हम, कैसे हम उसको ट्रीट कर सकते हैं। तो साइटिका के अंदर ये सब अलग अलग जो चैप्टर्स है उसको हम कवर करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन से।
तो साइटिका जो है वो एक न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम हम कह सकते हैं कि जो साइटिक नर्व होती है उसमें जब किसी तरह से खराबी होती है, वो किसी तरह से डैमेज होने लगती है या फिर उसमें कमजोरी आ जाती है, तो ये जो प्रॉब्लम जो है वो होने लगता है। स्पेशली सो कमर से लेकर पैरों तक जो है वो काफ़ी ज़्यादा तेज दर्द होने लगता है। फिर आ, क्या होता है कि जो नस होती है वो दबने लगती है, उसका कॉम्प्रेशन होता है साइटिक नर्व का, उसके कारण ये प्रॉब्लम जो है वो होता है। और ये जो नर्व जो है वो स्पेशली बैक साइड से लेकर हमारे कमर से लेकर पैरों तक पहुंचती है, लेग्स तक पहुंचती है, तो वो पूरे हिस्से में पर्सन को जो है वो काफ़ी ज़्यादा दर्द महसूस होता है। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं डायग्राम के अंदर इस तरह से होता है कि ये आप देखो कि कॉम्प्रेस हो जाता है नर्व रूट कि जहाँ से ये जो न्यूरॉन यहाँ पे डेवलप है तो वो एरिया जो है वो क्या हो जाता है कि वहाँ पे वो नस जो है वो दब जाती है। तो दबने के कारण क्या होता है कि ये जो प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट होता है कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर साइटिका का प्रॉब्लम कहते हैं। तो कुछ हम रीजंस देखें तो किसी को पेल्विक रीजन के अंदर किसी तरह से कुछ इंजरी हुई थी तो ये एक सिम्टम डेवलप हो सकता है। फिर कई बार फ्रैक्चर्स होता है और स्पेशली स्पाइनल इंजरी होती है पीछे की साइड, तो ये एक सिम्टम डेवलप हो सकता है उसमें। फिर ट्यूमर्स के कारण हो सकता है, स्पॉन्डलो लाइस्थेसिस के अंदर ये हो सकता है, प्रेगनेंसी के दौरान सिस्ट है, या फिर और ऐसे प्रॉब्लम के जिसके कारण आपकी जो नस जो है वो दब गई थी, या फिर कोई एक्सीडेंटल इंजरी हुई थी वहाँ पे, तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। अब सिम्टम्स देखें तो ऑलरेडी हमने आगे ये सिम्टम्स डिस्कस कर लिए कि सुई चुभने जैसा कई बार होता है, पेन होता है, नमनेस हो जाता है, टिंगलिंग जैसा फील होता है, चलने फिरने में मुश्किल आती है, और जब कोई पर्सन बैठता हो तो खड़े होने में दिक्कत आती है, खड़े खड़े कोई काम करने में या फिर झुक कर काम करने में काफ़ी ज़्यादा दर्द होने लगता है, और स्पेशली ये दर्द जो है वो लंबे समय तक भी चल सकता है। तो यहाँ पे मैं वीडियो के बीच में आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी जो बुक है, जो न्यू लॉन्च बुक है डिसीजन ट्रीटमेंट, वो बुक आप ज़रूर से PROCHASE कर सकते हैं कि यहाँ पे जो आप वीडियो में भी देख रहे हैं और मैं यहाँ पे ये बुक को भी आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो हमारी ये जो बुक है डिसीजन ट्रीटमेंट, तो मल्टी कलर्ड बुक है ये, बीमारियाँ और उनका उपचार सीखने के लिए ये बुक आपको काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित होने वाली है। कि जैसे आज यहाँ पे हम ये साइटिका का सीख रहे हैं, ऐसे बहुत सारी बीमारियों के बारे में डिटेल में ये वाली बुक के अंदर दिया हुआ है। तो ये उसका आप इंडेक्स देख सकते हैं और ये वीडियो में भी देख सकते हैं। तो ये बुक को आपको लेना है, PROCHASE करना है, तो यहाँ पे जो नंबर दिया है वो नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि ये जो प्रॉब्लम है उसका निदान कैसे हो सकता है, डायग्नोसिस कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले फिजिकल एग्जामिनेशन से पता चलेगा कि पेशेंट को चेक किया जाता है सही से। फिर उसकी मेडिकल हिस्ट्री चेक की जाती है या फिर उसको क्वेश्चंस किए जाते हैं कि जिससे एग्जैक्ट आप रीज़न पता लगा सकते हैं। फिर एमआरआई या फिर सीटी स्कैन किया जाता है, फिर ब्लड टेस्ट भी किया जाता है और आ, क्योंकि कई बार क्या होता है कि किसी को डायबिटीज़ है उसके कारण भी न्यूरॉन्स वीक होने लगती है, तो उसको भी कई बार साइटिका का पेन जो है वो होने लगता है। तो ब्लड टेस्ट किया जाता है कि जिससे पता चले कि ब्लड में शुगर वगैरह क्या है, कितनी शुगर की मात्रा है और और भी कोई इन्फेक्शंस वगैरह हो तो उसके बारे में भी पता लगाया जा सकता है। अब समझते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। तो ट्रीटमेंट में योगा कर सकता है patient, meditation, physiotherapy, healthy diet लेना चाहिए, हेल्थ सप्लीमेंट्स और मेडिसिन के ऑप्शन रहेंगे। तो सबसे पहले तो क्या होता है कि आप डायरेक्टली मेडिसिन लेने से पहले आपके फिजियोथेरापिस्ट को भी कंसल्ट कर सकते हैं कि जो आपको कुछ अच्छे एक्सरसाइज बताते हैं कि स्पेशली योगा के अलग अलग पोज होते हैं, उससे भी साइटिका के पेन में जो है वो आपको राहत मिलती है। तो आप अच्छे से ट्रेनर को भी विजिट कर सकते हैं कि जो आपको योगा मेडिटेशन के लिए अच्छे से ट्रेन करे और साथों साथ फिजियोथेरापिस्ट को भी पर्सन जो है वो विजिट कर सकता है। अब समझते हैं मेडिसिन के ऑप्शन के बारे में। तो कौन सी दवाइयों के ऑप्शंस यहाँ पे रहते हैं। तो हमने आगे एक रीजन देखा था कि न्यूरॉन्स का वीक होना और साथों साथ हमने देखा था न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी। तो कुछ ऐसे न्यूट्रिशंस होते हैं कि जो हमारी न्यूरॉन्स की हेल्दीनेस के लिए जरूरी होते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैकोनर प्लस करके जो कैप्सूल है उसका आप कंटेंट अच्छे से देखो तो उसमें मिल जाएगा आपको मैकाबोलामाइन यानी कि विटामिन बी ट्वेल्व उसके अंदर प्रेजेंट है, अल्फा लिपोइक एसिड है और दूसरे अलग विटामिन है। तो ये जो विटामिन क्या करते हैं कि जो न्यूरॉन्स की हेल्दीनेस के लिए जरूरी होते हैं और वो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी धीरे धीरे आपकी जैसे क्योर होने लगती है तो साइटिका का दर्द भी कम हो जाता है। फिर दूसरा ऑप्शन बनता है कि मान लो कि मैकोनर फोर्ट आपने ली उससे भी ठीक नहीं हो रहा, तो दूसरा मेडिसिन का ऑप्शन बनता है ये है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की टैबलेट विद बी ट्वेल्व, उसका एक ब्रांड है ऑप्टीन्यूरन फोर्ट करके कि जो ल्यूपिन फार्मास्यूटिकल्स बनाते हैं, तो उसका भी डोज खास कर रहता है वन टैबलेट पर डे। फिर तीसरा ऑप्शन यहाँ पे बनता है न्यूरोबियन फोर्ट के टैबलेट का, तो ये भी पर्सन ले सकता है। फिर चौथा ऑप्शन है न्यूरोबियन प्लस के टैबलेट्स का, तो ये भी ली जा सकती है। फिर पांचवा ऑप्शन हम देखें तो मैक्सी एल के जो कैप्सूल्स आते हैं कि जिसका डोज रहता है वन कैप्सूल पर डे और लंबे समय तक ये ट्रीटमेंट थेरेपी चलती है कि जिसका कंटेंट हम देखें तो गामा लिनोलिक एसिड है, मैकोबालामाइन है और विटामिन सी जो है उसके अंदर प्रेजेंट है। फिर न्यूरोकाइंड गोल्ड का भी एक यहाँ पे ऑप्शन बनता है कि जिसके अंदर मल्टी विटामिन है, मल्टी मिनरल्स है कि जो मैनकाइंड का ये प्रोडक्ट है। उसके बाद नेक्स्ट हम देखें तो उससे पहले मैं वापस आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है वो आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको सीखने को मिलेगा ये बुक में से और अफोर्डेबल प्राइस में अभी हम ये बुक आपको दे रहे हैं। और पूरी जो बुक है वो कलर है, जैसे आप यहाँ पे भी ये वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से सभी पेजेस जो है उसके कलर है, मल्टी कलर बुक है, डायग्राम्स अच्छे से कलर दिए है, तो आपको सीखने में और पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा।
तो टॉपिक पे वापस आते हैं। तो सातवां जो ऑप्शन है मेडिसिन का वो है हमारे पास वो न्यूरोबियन फोर्ट के इंजेक्शन का है कि टैबलेट तो किसी ने खाई पर टैबलेट से भी ठीक नहीं हो रहा है तो फिर आगे जाके जो आपके डॉक्टर है वो आपको ये सजेस्ट कर सकते हैं इंजेक्शन के ट्रीटमेंट। तो उसमें एक और ऑप्शन रहता है न्यूरोकाइंड गोल्ड का भी ऑप्शन रहता है। फिर अब ऐसे दवाइयों की हम बात कर रहे हैं कि जो आपको बी ट्वेल्व तो दे रहे हैं पर साथों साथ प्रेगाबालिन और नॉरट्रिप्टिलाइन भी है उसके अंदर, कि जो क्या करता है कि जो दर्द हो रहा है वो दर्द को कम करने में काफ़ी ज़्यादा जो है वो मदद करते है, कि जिससे जो दर्द के कारण जो पर्सन जो है वो मेंटली उस तरह से हो जाता है कि वो ऐसा फील करने लगता है कि आ, कोई रूटीन एक्टिविटी उससे सही से नहीं हो पाएगी, या फिर काफ़ी ज़्यादा जो है वो कई बार वो डिप्रेस भी फील कर सकते हैं लंबे समय तक दर्द के कारण। तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए रेसनर प्लस टैबलेट जो है वो काफ़ी असरदार साबित होती है। तो ये भी प्रिस्क्राइब की जाती है साइटिका के प्रॉब्लम के अंदर। अगर इससे ठीक नहीं होता तो दूसरा अल्टरनेटिव है वो है प्रेगाबालिन के कैप्सूल्स का है कि जिसका डोज रहता है वन टैबलेट दिन में एक या फिर दो बार। फिर उससे भी नहीं हो रहा तो एक और ऑप्शन है eleventh option that is gabapentin. फिर नेक्स्ट हम देखें तो जहाँ पे आपको ये दर्द हो रहा है तो वहाँ पे लगाने के लिए ये एक ऑइंटमेंट है एरी गाबा के, जिसके अंदर गाबापेंटिन है, कीटोप्रोफेन है, कैप्साइसिन है एंड मिथाइल सेलिसाइलेट का ये ऑइंटमेंट है। तो जहाँ पे आपको जिस रीजन में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है तो वहाँ पे ये जो है वो लगाना होता है दिन में दो या तीन बार। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा दूसरा वीडियो भी जरूर से देख सकते हैं। So good luck and all the best.